पाठ चौदह, पहियों पर दौड़ती कला। विश्व की अनेक कथाओं से आप सभी परिचित होंगे, परंतु क्या आप जानते हैं कि विश्व में एक ऐसी शानदार कला भी है जिसे दुनिया पाकिस्तानी ट्रक आर्ट के नाम से जानती है। पाकिस्तान में इसका इतना अधिक प्रचलन है कि हज़ारों लोग इसी से रोजी रोटी कमा रहे हैं। वहाँ के ट्रांसपोर्टर ट्रकों और बसों की शानदार सजावट पर लाखों रुपए तक खर्च कर देते हैं। पाकिस्तान की इस कला के विषय में और जानने के लिए यह पाठ सुनते हैं। पाकिस्तान के ट्रकों को कला का चलता फिरता नमूना कहा जा सकता है। वहाँ के ट्रांसपोर्टर ट्रकों और बसों की शानदार सजावट पर लाखों रुपए तक खर्च कर देते हैं। उनकी नज़र में यह एक शानदार कला का प्रदर्शन है। इस कला का एक नाम भी है। दुनिया इसे पाकिस्तानी ट्रक आर्ट के नाम से जानती है। पाकिस्तान की ट्रक आर्ट का मतलब भारत की तरह ट्रकों पर शेरो शायरी के कुछ नमूने वगैरह लिखवा लेना या कोई छोटी मोटी चित्रकारी करवा लेना भर नहीं है। वहाँ इसका मतलब ट्रक या बस के बाहरी हिस्सों पर ऐसी कलात्मक पेंटिंग करवाना है, जिसका शायद ही दुनिया में कोई जोड़ मिले। वहाँ हर ट्रक और कई बसें भी एकदम अलग होती हैं। पूरी दुनिया में ऐसे रंग बिरंगे ट्रक ढूंढे नहीं मिलते। इस कला की शुरुआत भारत पाक बंटवारे से काफ़ी पहले ब्रिटिश राज में हो गई थी। उस दौर में कोहिस्तान नामक बस कंपनी ने पंजाब के एक दस्तकार उस्ताद इलाही बख्श को अपनी बसों की इस तरह सजावट करने को कहा था, जिससे कि यात्री उनकी ओर खींचे चले आएँ। इलाही ने सजावट के काम के लिए पंजाब के ही चिनौट कस्बे के कई छोटे मोटे पेंटरों को इस काम में अपनी निगरानी में लगाया था। उन्होंने कोहिस्तान कंपनी की बसें कई दिलकश डिजाइनों और रंगों में सजा दी। इसके बाद तो जैसे पाकिस्तान में इसका जुनून ही सवार हो गया। यह काफ़ी महँगा शौक है। लेकिन आलम यह है कि वहाँ ट्रक खरीदने वाला हर शख्स ऐसी रंगीन सजावट के लिए भारतीय मुद्रा के मुताबिक डेढ़ से ढाई लाख रुपए अलग से लगा देने को फिजूल खर्ची नहीं मानता। ज़्यादातर लोग अपने ट्रक या बस को तब तक अपने काम धंधे में नहीं उतारते, जब तक कि उसकी सजावट नहीं हो जाती।
इस तरह की सजावट पर कुल कितना खर्च आएगा, यह सजावट के प्रकार पर निर्भर करता है। कोई ट्रक या बस की दीवारों पर सिर्फ़ रंगीन चित्रकारी करवाना चाहता है, कोई उन पर रंग बिरंगे कांच जड़वाता है तो कोई लकड़ी के टुकड़ों पर धारदार नक्काशी करवाकर उन्हें ट्रक पर मढ़वाता है। ऊँट की हड्डी से बने जेवर भी ट्रकों बसों में लगाए जाते हैं, जिससे खर्च और बढ़ जाता है। इधर प्लास्टिक से बनी चीज़ों और बिजली की लड़ियों से सजावट का चलन भी चल निकला है। ट्रकों पर चुटीली और मशहूर शेरो शायरी लिखवाने से भी वहाँ कोई परहेज नहीं है। पेंटर भी अपनी शायरी का शौक चित्रकारी करते वक्त ट्रकों पर उकेरने से खुद को रोक नहीं पाते। रोचक बात यह भी है कि ट्रक के तकरीबन हर हिस्से की सजावट में अंतर होता है। सजावट करने के लिए ट्रक के कुछ नए हिस्से तक बनवाए जाते हैं, जैसे ड्राइवर के केबिन के ऊपर मल्टीपर्पज डेक बनवाई जाती है। इसका इस्तेमाल रात में क्लीनर आदि सहायकों के सोने के लिए और अतिरिक्त सामान रखने के लिए किया जाता है। इस डेक को भी खूब सजाया जाता है। आमतौर पर ट्रक के सामने का हिस्सा रंग बिरंगे कांच के टुकड़ों से सजाया जाता है, जबकि ट्रक के दरवाजे और पिछले हिस्से में नक्काशीदार लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। ट्रक की सजावट के लिए लकड़ी पर की गई नक्काशियों का प्रयोग किया जाता है। चमक बिखेरने वाली रंग बिरंगी पट्टियाँ काम में लाई जाती हैं। इन्हें चमक पेटी कहते हैं। प्लास्टिक से भी ट्रकों पर सजावट की जाती है। इस दिलचस्प कला ने पाकिस्तान में हज़ारों रोज़गार भी पैदा किए हैं। तकरीबन हर पाकिस्तानी शहर में इस काम की छोटी मोटी दुकानों से लेकर फैक्ट्रियाँ तक मौजूद हैं। सिर्फ़ कराची में ही पचास हज़ार लोग इस धंधे में लगे हैं और कराची इस कारोबार के मुख्य केंद्र के रूप में उभरा है। रावलपिंडी, स्वात, पेशावर, क्वेटा और लाहौर आदि में ही नहीं, उत्तरी सिंध प्रांत का एक छोटा सा कस्बा घोटकी तक ट्रक आर्ट के लिए मशहूर हो चुका है। कहते हैं ट्रक आर्ट की शुरुआत घोटकी से ही हुई थी। लेखक अभिषेक कुमार सिंह। नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित क्रियाओं को काल के अनुसार उनके सही स्थान पर पहुंचाइए। सही वर्ण विच्छेद के सामने सही का और गलत के सामने गलत का निशान लगाइए।